हेलो फ्रेंड्स, सभी यूट्यूब श्रोताओं को हमारे चैनल की तरफ से नमस्कार। मैं हूं विश्वजीत Arnobi pet care से। तो आज मैं आप लोगों के साथ डॉग की deworming के बारे में बताना चाहूँगा, जो डॉग के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर हम लोग सही टाइम पे deworming नहीं कराएंगे तो हम लोगों को क्या क्या मतलब डॉग की जो प्रॉब्लम होता है देखने को मिलता है। जैसे देखिए, डॉग जब पॉटी करेगा वो काफ़ी ढीला सा रहेगा और उसमें से काफ़ी गंद आएगा, और डॉग की जो ग्रोथ जो होता है, जो बॉडी जो होता है, वो भी काफ़ी डाउन की तरफ देखने को मिलता है। और देखिए, जैसे हम लोग डॉग को जब बुलाते हैं तो वो भी काफ़ी थका हुआ सा सोता नज़र आएगा और बुलाने से भी नहीं आएगा हमारा पास। और उसका जो एक्टिविटीज़ रहता है हम लोगों का घर में, तो वो भी हम लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। ये सब का कारण है सही टाइम पे अगर हम लोग deworming नहीं कराएंगे। अगर हम लोग deworming सही टाइम पे करा लेंगे तो डॉग की सब कुछ हम लोगों को देखने को मिलता है। जैसे देखिए, हम लोग घर से कहीं बाहर गया, कम से कम चार पाँच घंटा बाद आया, तो डॉग की मतलब बुलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। जब भी हम घर की तरफ आएंगे तो वो पहले से उसको पता चल जाएगा कि घर का जो ऑनर है वो आ रहे हैं। तो जैसे देखिए, ये मेरा पास बुलाने से भी नहीं बुलाने से भी वो आ गया, मतलब सोच रहे हैं कि मैं वीडियो में क्या कर रहा हूँ, वो देखिए आ गया, ये देखिए आ गया, बैठ गया, दोनों ही आ गया। तो यही मैं बोलना चाहूँगा कि डॉग की जो deworming सही टाइम पे हम लोग अगर कर लेंगे तो डॉग की जो deworming सही टाइम पे क्या होता है, जैसे देखिए डॉग की जब deworming हम लोग करने जाएंगे तो सबसे अच्छी टाइम होता है सुबह में, जब डॉग की एम्प्टी स्टोमक रहता है उस टाइम पे हम लोग deworming कर लेंगे तो एकदम परफेक्ट होता है। और डॉग की जिस दिन हम लोग deworming कर लेंगे, जिस डेट को, उस डेट को हम लोगों को एक तो खाते में लिख लेना है, ताकि हम लोगों को बाद में याद रहता है कि कौन सा डेट में हम लोग उसे deworming किया था। तो उस हिसाब से हम लोगों को फिर तीन महीने का अंदर deworming, नेक्स्ट deworming करना है। सुबह में अगर कभी-कभी सुबह में नहीं हो पाता है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, शाम को जब हम डॉग को हम लोग खाना देता है, जैसे इवनिंग में छः सात बजे या फिर आठ बजे, तो उस टाइम का बाद जिस टाइम पे खाना दिया उसका बाद दो तीन घंटा का बाद जब डॉग पॉटी कर लेता है तो उसका उसका बाद भी कुछ हद तक उसका स्टमक भी खाली हो जाता है, तो उस टाइम भी, भी हम लोग deworming कर सकते हैं। तो ये हो गया deworming का टाइम हो गया। अगर सही टाइम पे हम लोग deworming कर लेंगे तो देखिए हम लोगों का जो घर, जो डॉग से हम लोग जो जो चाहत रखते हैं सब कुछ मिलता है। मतलब घर एकदम भरा भरा रहता है। देखिए वो इधर जाएगा खेलने, उधर जाएगा खेलने, तो सब कुछ अच्छा लगता है।
प्रॉपर deworming करने के लिए आपको वेट करना बहुत ही ज़रूरी होता है, तो इसलिए मैं भी अपने चीकू को वेट कर लिया और इसका वेट है देखिए नौ के जी। तो आप लोग कोई भी कंपनी का मेडिसिन से deworming कर सकते हैं, जैसे डोंटल प्लस, बैंडिस्टर पाप, वार्म स्टॉप, तो मेरे हाथ में देखिए वन स्टॉप है और चीकू का वेट है नौ के जी। तो मैंने क्या किया, एक टैबलेट से थोड़ा सा तोड़ के अलग कर लिया, क्योंकि उसका वेट था नौ के जी। तो आप लोगों के पास कोई अगर स्मॉल बीट होगा तो कभी भी मतलब गलती से भी पूरा टैबलेट उसको गले में मत दीजिएगा, उसे आधा करके दीजिएगा ताकि वो आराम से निगल सकता है। और जब उसको टैबलेट उसको दीजिएगा गले में तो अपना हाथ को देखिए इस तरह से सहलाइए और उसका जीभ देखिए जब भी आगे पीछे हो जाएगा मतलब वो निगल लिया। और जब वो निगल लेगा, मेल होगा तो बोलिए गुड बॉय, फीमेल होगा तो गुड गर्ल। एक ही कंपनी का टैबलेट से deworming बार बार मत कीजिएगा, इससे क्या होगा आपका डॉग का deworming अच्छे से नहीं होता है। इसलिए आप लोग टैबलेट को बार बार चेंज करते रहिएगा।
तो फ्रेंड्स, आप लोग जब भी deworming कराने जाएंगे तब तब आप लोगों को क्या करना है, deworming के सात दिन पहले और सात दिन बाद उसे लिवर टॉनिक दीजिए। और लिवर टॉनिक जो बक्सा रहता है उसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा कौन सा ब्रीड को कितना तक आप लोग लिवर टॉनिक दे सकते हैं। और लिवर टॉनिक कब देंगे, जब भी आप लोग मतलब दोपहर का और रात का जब खाना देंगे उसका दस मिनट पहले उसके लिवर टॉनिक दे दीजिए। ऐसा करने से डॉग की जो लीवर रहता है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहता है और ठीक ठाक रहता है। और हमारा इस वीडियो को अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में एक लाइक दीजिएगा और डॉग रिलेटेड अगर कुछ जानना है तो हमें कमेंट करके भी बता सकते हैं।